Subscribe कीजिए bvisitor चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि नई वीडियो सबसे पहले आप देख पाएँ। गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम है साहिल, आप देख रहे हैं bvisitor जानकारी जिसमें आपका फ़ायदा। जी हाँ, जानकारी जिसमें आपका फ़ायदा। दोस्तों, अगर आपको अपने आधार कार्ड में एड्रेस को चेंज करना है, यानी कि आप पहले कहीं रेंट पर रह रहे थे, अब आपका अपना घर है, या आप पहले कहीं रेंट पर रहते थे, अब कहीं और पर रहते हैं, तो आपको किसी भी तरह से अपना कोई भी एड्रेस में कोई भी करेक्शन करनी है तो उसका पूरा online प्रोसीजर आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और समझते हैं इसका पूरा online process. दोस्तों, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है और इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। अब उसके बाद आपको माई आधार कार्ड पर जाकर अपडेट डेमोग्राफिक डेटा पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद proceed to update Aadhaar card पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। मैं यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डाल रहा हूँ। नीचे आपको कैप्चा दिखाई दे रहा है, ये डालना है आपको। ओटीपी पर क्लिक कीजिए। अब आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आया होगा, आपको वो ओटीपी यहाँ डालना है। मैं यहाँ पर अभी वो ओटीपी डाल रहा हूँ। लॉगिन पर क्लिक करें। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद अपडेट डेमोग्राफिक डेटा पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पर आपको address change करना है तो एड्रेस पर क्लिक करें और प्रोसीड पर क्लिक करें। येस कर दें। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करें। अब यहाँ पर आपकी ऊपर जो डिटेल्स आ चुकी हैं, अब आपको वो करेक्ट करनी है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर अपनी डिटेल्स करेक्ट कर लेता हूँ। पिन कोड डाल चुका हूँ और मेरे को अब अपना विलेज सेलेक्ट करना है। मैंने विलेज सेलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लेना है, डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, बाय डिफ़ॉल्ट सारी चीज़ें उठा ली जाएंगी। अब, अब आपको सबसे पहले यहाँ पर वो सिलेक्ट करना है जो आप अपलोड करने वाले हैं। मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। मान लीजिए यहाँ पर पासपोर्ट है, बैंक स्टेटमेंट है, पोस्ट ऑफिस है, वोटर आईडी कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, बहुत सारी चीज़ें हमारे पास यहाँ पर मौजूद हैं। हम इसमें से एक भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने पासपोर्ट सेलेक्ट कर लिया है। अब पासपोर्ट सेलेक्ट करने के बाद अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करें। ये मैंने देखिए यहाँ पर अभी आपको देखिए, अब यहाँ पे क्लियरली ये अपलोड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, प्रीव्यू पर क्लिक करना है। प्रीव्यू पर क्लिक करने के बाद अब आपको जो भी आपने चेंजेस करे हैं, न्यू करेक्ट डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। आप सारा चेक कर लीजिए। अब नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर कैप्चा पूछेगा, आपको कैप्चा डालना है।
यहाँ पर कैप्चा आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। अब नीचे की तरफ यहाँ पर आपको ओटीपी डालना है और यहाँ पर आई हेयर बाय पर क्लिक करना है और उसके बाद मेक अ पेमेंट पर क्लिक करना है और सिंपल आपको पेमेंट कर देनी है। पचास रुपये इसकी पेमेंट है। That's it, इतना है इसका प्रोसीजर है अप्लाई करने का। आपके घर पर जहाँ पर भी जो भी एड्रेस आपने डाला होगा आपके घर पर ही एक नया आधार कार्ड अपडेट होकर आ जाएगा। और आप बाद में चाहे तो आप जो है चेक भी कर सकते हैं ऑनलाइन दोबारा से, इसके लिए भी मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है, आप वो वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। और सेकंड चीज़ ये है कि कुछ टाइम बाद आप इसको जो है नियर बाय जो भी आपके कंप्यूटर की शॉप होगी आप वहाँ से जाके निकलवा भी सकते हैं। That's it. सो दोस्तों, अगर आपको किसी भी योजना के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखिए, और अगर आपको किसी गवर्नमेंट जॉब का अपडेट चाहिए तो आप मेरे चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में जाकर देख सकते हैं, वहां पर मैं डेली नई गवर्नमेंट जॉब्स जो है डालता हूं। साथ में अगर आपको किसी भी योजना जो कि किसी भी स्टेट की हो, मैंने उसके लिए प्लेलिस्ट में जो है एक प्रॉपर जो है हर एक स्टेट की जो योजना है उसको डिवाइड कर रखा है, तो आप वहां पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। और आधार कार्ड, वोटर कार्ड, हर एक जो के वाई सी documents हैं उसके ऊपर भी वीडियोज़ वहाँ पर अपलोडेड है। So thank you guys, thank you so much. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए, वीडियो के बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि नए वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। जय हिंद, जय भारत।